ओम शांति। आज 4 अगस्त 2021 है। बाबा अक्सर कहते हैं, उड़ती कला तेरे भाने सर्व का भला। हमारी उड़ती कला से पूरे विश्व की सर्व आत्माओं को मुक्ति, जीवन मुक्ति मिल जाती है। इसी कारण से यदि हम देखें भारत के बाहर भी, भले ही वो देवी देवताओं को ना मानते हों, लेकिन हमारी उड़ती कला की निशानी, उसका यादगार एंजल्स, फरिश्ता, इसको हर कोई मानता है। तो ऐसा फरिश्ता बनने के लिए और उड़ती कला में जाने के लिए आइए आज का बाबा का अव्यक्त इशारा सुनते हैं। फरिश्ता उड़ता है, चलता नहीं है। आप सभी भी उड़ती कला में उड़ते रहो, इसके लिए डबल लाइट बनो। जो किसी भी प्रकार का बोझ मन में, बुद्धि में है, वह बाप को दे दो। उड़ने के लिए किन किन बातों की आवश्यकता है? अगर ये बातें हम अपने पुरुषार्थ में धारण करें, स्वयं के अंदर धारण करें, तो हमारी उड़ती कला बहुत शीघ्र हो सकती है और यही उड़ती कला हमें फरिश्ता बनाएगी। कभी हमारी कला बहुत उड़ती हुई होती है, कभी चलती हुई होती है, कभी ठहरी हुई हो जाती है, कभी गिरती भी हो जाती है। अगर हमारा पुरुषार्थ इस प्रकार का अप एंड डाउन वाला है तो हमारे लिए फरिश्ता बनना मेहनत का कार्य है। लेकिन आज बाबा ने हमें बहुत सहज युक्ति बताई है डबल लाइट बनने की। सारा बोझ बाबा को दे दे। तो उड़ने के लिए सबसे पहले तो हमें चाहिए पंख ज्ञान और योग के, उमंग उत्साह जो हमेशा हमें ऊपर की ओर ले जाए। और हल्की चीज़ हमेशा ऊपर जाती है, भारी चीज़ हमेशा नीचे आती है। तो क्या-क्या बातें हमें भारी करती हैं, सारा दिन आज अपने आप को चेक करें। मुख्य रूप से आत्मा और आत्मिक स्थिति हल्केपन की निशानी है और देह, देह की स्मृति, देह का अभिमान, देह का भान, देह के संबंध, पदार्थ, ये सब की आकर्षण हमें भारी बनाती है, हमें नीचे लेकर के आती है। जो भी चीज़ हमें नीचे लेकर के आए, भले ही वो मन को भारी ना कर रही हो, लेकिन वो बोझ है, क्योंकि वो नीचे ला रही है। ऐसे ही मैंपन और मेरापन, हमारे अपने व्यर्थ संकल्प, पुराने स्वभाव और संस्कार जो कहीं ना कहीं अपने अपनी ओर खींचते हैं, पुरानी दुनिया की ओर गिरा देते हैं, ये भी सूक्ष्मता से मन के ऊपर, आत्मा के ऊपर बोझ है।
मर्यादाओं में हम चलते चलते कोई ना कोई अवज्ञाएं कर देते हैं, दिनचर्या में कोई ना कोई हमारी अवज्ञाएं हो जाती हैं। ये अवज्ञाएं भी बोझ हैं। पुराने हिसाब किताब और विकर्म ये भी बोझ हैं। इसलिए फरिश्ता बनने के लिए केवल मन का बोझ बाबा को नहीं देना, केवल निमित्त बनना ही बाबा को बोझ देना नहीं है, लेकिन इन सब बातों को बाबा पे अर्पण कर देना, इन सब का दान बाबा को दे देना, ये है बोझ मुक्त होना और इसी से हमारी उड़ती कला होगी। ओम शांति।